नवस्कार अपजोई राचु जेस्टीवी निउज अने नॉन्स्टॉप नेशनल साथ हैं हूँचुत्वन तब लाडूना मुख्यमंत्री अमके स्टालीन ना दिकरा उदे निधी स्टालीने सनातन धर्म पर विवादत निविदन आपता हुबाडो थाउचे सूशल मीडिया पर भाजपता नीताओ सहे तानीक लोको उदे निधी ना निविदन सामे विरूद व्यक्त करी राचुए करेकर उदे निधी तैमना निविदन मा सनातन धर्म नी तुलना डैंग्यू अने मलेरिया साथे करी हती तैमने कायू हतू कि सनातन नो फक्त विरूद ना करवो जोईए पर तैने समाप्तच करी देवो जोईए एजंसी अनुसार उदे निदिये शनिवारे सनातन उन्मूल ना सम्मेलन मा काउँ हतू कि सनातन धर्म समाजिक न्याय और समान तानी विरूत शे तमिलाडूना मंत्री उदे निदिस राली ने सनातन धर्म विश्य आपिला विवादास्पद निविदन पर प्रतिक्री आपता भाजपना अध्येक शुकी अन्ना मलाईय जनाविव के सनातन धर्म शब्द खृस्ती धर्म अथ्वा इस्लामिक धर्म करता पन वधू चुनू सनातन धर्म इटले शास्वत धर्म उदे निदिना निविदन थी देश ना 122 करूड लू कोई निंदा करवी जोई है कारण के आप्रकान निविदन कोई चौकस धर्म प्रतिक थित नफ्रत दर्शावे चे उदे निदि एक स्क्रिप्ट माथी भाशन माची रया हता जने स करवान पड़े तयार करवा मावयुहतू कोई एक संस्क्रूती ने खतम करवानी वातने नर सन्हान मी धम की कहवा मावेश्यूए I try to take for a particular religion has come out yesterday last year every year the Dravidakalakam and they're like minded people they keep organizing some or the other conference last year it was Sanadna opposing conference this year it is Sanadna eradication conference they've gone one level up to say eradication and the speech that he gave I saw his speech also I don't think he was speaking verbatum if somebody इस बिक गई बिटेग थो अगविपल गेंब यहां गुए परबबली दॉट्वाइब आप्टी इस रिए जान आविव किुदे नी ती श्टाली ने सनातन धर्म विश्रीं जी निविधन आप युशे तमनो पोटानो अभिप्राय होई शेकेचे विश्ममा घना धर्म होई अने कोई ये पण अनिये धर्मों विश्रिबीन जरूरी तिपणी करवानू तार्वू जोई सनातन धर्म एक स्थापित जीवन चलिए थार्मीक भाव चे अने तैनू संपूर्ण पणे संद्मान थाओ जोई भारत मा वर्शू थी सनातन धर्मनू पालन थाओ चे अने तैना विचारू उवीद अने पुराणू मा रजू करवा माविलू ज्यान अमुल्या चे वेद मा रजू करवा माविला ज्यान नी सर्खामनी थाई शके नहीं थांग थार्म भारत का ये सदियों से चले आ रहा है और स्थापित है इसने 안्यकों परिस्तितियों को देखा है और हजारों साल से जो विचार विद्यमान रह सकते हैं उनमें अत्याधिक गहराई उसके बिना नहीं होता नहीं तो कुछ दिन तक कुछ विचार चलता है वो पुरा नहीं हो जाता है वो छूड़ जाता है फिर कुछ दिन तक चला फिर वो छूड़ जाता है चलन होते हैं वो आते हैं और जाते हैं सनातन धर्म की गहराईयां वेद पुरानों की परंपरा और उसका ग्यान ये अदूती है और दुनिया में मैं मानता हूँ कि वेद के सार ग्यान के सार से बड़ा ग्यान का शोथ दूसरा नहीं है अमादमे पाटिना नेता संजे सिये तमिलाडूना मंत्री उदे निदी स्टाली ने सनातन धर्म विश्य आपिला विवाद आस्पद लिविदन पर प्रतिक्रिया आपता चनावियू के भारत विविताओं मां एकता धराव दो रास्क्र छे देश मा अलग अलग धर्म जाती अने भाशाओ छे आपने तमाम धर्मों नू सन्मान करवू जोई है कोई ये पन अन्य धर्मों विश्य टिपणी करवानू ताडवू जोई है देखे भारत जो है वो विविदिताओं में एकतावाला देश है यहां अलग अलग धर्म है अलग अलग जातियां है अलग अलग भासाएं हैं और हमारी खुबसूर्ती यह है कि इसके बावजूद हम सब लोग मिलकर एक साथ रहते हैं हमको सभी धर्म का सम्मान करना केंद्रे सरकारी संसेद मां विशेश सत्र बूलावियुचे त्यारे तैना विशे रणनीती नक्की करवा मांटे विपक्षी धड़ुए पन बैठक बूलावी। सौथी महत्वपोर्ण बैठक दिल्ली मां था श्रयागामी बैठक मां लोग सबामा बैठकों नी वैंचली मुद्दे पन अलगलग राजके पक्षो वच्चे चर्चा था इशके छे। संवा मांटे ना पाड़ी दिती हती पची जैराम रमेशे तैने कर्मकांडी थी संबोध्यू अने हवे राहूल घांदी एपना मामले केंद्र पर प्रहार करयाचे। गाहूल घांदी एट्वीट करे कायो छे कि इंडिया इतले भारत एक रास्ट्र एक चुटनी नो विचार भारत अने तैना तमाम राज्य पर थाई रहेलो हुमलो छे। कॉंगेस पार्टी ना महा सच्चिव केसी वैनु गुपाले जणावियो के वन नेशन वन इलेक्षन कमिटी मात्र जुमलो छे। आ संसदिये लोक्षाही ने खतम करवानो प्रयास से केंद्रे सरकार अधानी विवाद पर थी लोकोंनो ध्यान भटकावा मांगी छे। अने आ वन नेशन वन इलेक्षन नो मुद्दो लावी रही छे। सरकार लोक्षाही ने मस्बूत करवा मांगती ना थी। बास्चिक एले कमिटने लेक्षाही जूम्तविंपटने। इसलव इसले लेक्षार है य। हजम्या फ्रम धिर्साइड प्रियर से चेप्रिप्रमुद। एग चैपरिमार्मृ कर एग्रा से लेक्षा है। और्मृ इसे खेजर य। and the Vedanta has come to in these things their intention is very clear understood this is not for strengthening the democracy they are doing to see that notification will under be as a name printed as a former LOP Rajya Sabha then what then our simple question is that what is the disqualification of present LOP to be the member of that committee Kendra मंत्री राजियु चंद्रशेखरे जनावियू के Congress Party अधिर्नजन चौधरी ने One Nation-One Election नी कमिटी मां शामिलन थवानू जनावियू हशे वाजपना नेता है कईयू One Nation-One Election खुबत सारों विचार शाने तेना थी हज़्जारों करोडों रुपयानी बचत था श्यानी ती अपना वाथी गवर्नांस ने सारी रिते लागू करवामा मदेद मर्शे वन नेशन वन इलेक्षन लोको माटे सारू छे परन्तु घणा राजकी पक्षुनी योग्य लागतू ना थी गांधी परिवार ना लुकोई अधिरंजन चाधरी ने कमिटी मा शामिल न थवाना निर्देश थी हूं आश्वरे चकित्थायो नथी तेमने आरूप लगावयो के कॉंग्रेस से देश ना लुको माटे चिला पांसेट वरश मा कई कर्यो नथी परन्तू हवे बड़ा प्रधान मुदी न नेतरु त्वमा देश आगडवती हुष्षे यह आपना रास्त्र आपना आप लुको माटेश न नेतरु न थी नेतरु वरशी न कोई प्रधान नेतर विख्षे देश बनी जशे ब्रस्टा चार जाती वाद अने कोंवाद ने आपना रास्ट्रे जिवन मां कोई स्थान नहीं है। जे आगामी एक हज़ार वरश सुधी आद रास्ट्रे तेम मोदी एक आयू के लांबार समयती भारत ने एक अबज भुख्या पेट वाड़ा देश तरीके जोबामा आउतो हतो। हवे ते एक अबज महत्व कांग्शी दिमाग अने बै अबज कुशर हाथ धरावतो देश। बड़ाप्रधान नरेंद्र मोदी काश्मिर अने अरुनाचल प्रदेश मा जी ट्वाएंटी बैठको योज वांगे पाकिस्तान अने चीन ना वांधाने नकार्यों हतो। प्येम मोदी है काईू के भारत ना दरेक भाग मा बैठको योज वी एस्वभाविक छे। भारत आमा उत प्रेरक नी भूमी का भजवी रायो छे। वड़ा प्रदान मोदी है काईू के भारत ना जिकना भविश्वनी टोचनी त्रोण अर्थ व्य अवस्ताओं मा शामिल थश्य। प्येम मोदी है काईू के सबका साथ सबका विकास पंड विश्व कल्यान माटे मार्ट दर्शक सिद्दान बनी शके छे। वड़ब्रदान नरींद्र मोधी एकायू के फेक न्यूस और आजकता पैदा करी शके छे, न्यूस मीडियानी विश्वस नियताने पर नुक्षान पहुंचाडी शके छे, तैनों उप्यूक समाजमा और शांती माते थे शके छे, आवप्रांत लोक्षाही नीतियों पर बोल गजिंद्र सी शेखावते राजस्तान सरकार पर प्राहार करया, तैमने कयो कि राजस्तान भारत नी बढ़ातकार नी राजदानी बनी गई छे, तैमने कयो कि महला उपर अत्याचार चालू छे, राजस्तान जे भारत नी सांस्कृतिक राजदानी हती, तेह वे बढ़ातका जब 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 थे और राजस्तान मां विश्वास आपी उच्छे राजस्तान मां गैंक वर अने सरकार तैने नियें तृत करवा मां और समर्थ लागे शे और एक नहीं दो नहीं लगा अतार दो लाक से ज्यादा इस तरह की घटना हुई राजासान जो सांस्कृतिक कि राजधानी देश की था वो रेप ट्राफिटल बना जिस तरह अगला शीगल को तरह बिस्टाचार की जिस तरह से ग्यांगवार्श राजस्तान में हुई और उनके सामने सरकार ऐसा है दिखाई देखाई तो उद्धेवट राग्रे समोनी शिवसना नेता संजर रावते जनाविव के वड़ा प्रधान मोदी है संसदनू स्पेशल सत्र बोलाविव शे परन्तु तैनों एजेंड आशनू छे तैना विश्य कोई ने ख्याल नती माहरास्त्र मां गणेश उत्सुना समय काड़ा दर्म्यान दिल्ली बां संसर नू सत्र बोलावा माविव अमने लागे श्री के बड़ा प्रधान मोदी चीन नी लदाक मां कथित गुसन खोरी मुद्धी चर्चा करवा मांगे छे मरेपूर हिंसान इस्तिती अथ्वाची ने प्रकाशित करेला नक्षा विश्य पिये मोदी सदन मां चर्चा करवा मांगे छे आदेश नी सुरुक्षान नो मुद्धो छे जे थी आना पर चर्चा थाई शके छे जो चाईना लडाक में गुझ गज़ गया है उसके ऊपर चर्चा करना चाते है मआपूर चका करनाच थे है चाईना ने जीयर मैब पब्रिस क्या है इसमें अरुनाचर लाडाक की भुमी को आपने मैब पर दिखाए है चाईना ने उससे हो बहुत महरास्ट्रमा मराठा अंदोलन ने पगले हवे हिंसा भढ़कीछ ने लाठी चार्ज बार राजकारन गर्मायों चे जाने पगले हवे महरास्ट्रना पूर्व मुख्य मंत्री उद्धव ठाकरे आंगी शिंदी सरकार पर प्राहारों करया हता शिवसना UBT प्रमुक उद्धव ठाकरे पीम मुधी ने मराठा रक्षर ने लई अने अपील करी हती तैमने अडार सप्टेम्बरे बुलाव मावनार विशेश सत्र दर्म्यान पीम ने मराठाओने अनामत आप्पानी मांग करी हती उद्धव ठाकरे खासकरी याने सस्ती अंतरवाडी गाम मां कयू हतु के हुँ पीम नरेंद्र मुधी ने संसतना विशेश सत्र मां मराठा नामत आप्पानी अपील करूचू तेमने अंदोलन कारी लोको पर लाठी चार्ज करवा बदल माहरास्ट्रनी शिंदे सरकार पर पर पन आकरा प्राहार करया हता तेमने कहो कि जारे तेमनी सरकार सक्ता माहती त्यारे अंदोलनो थया परन्तु त्यारे कोई पर लाठी चार्ज करवा मां नो तो आव्यो के OBC ने पेटा श्रैणियों मां विभाजित करवा माटे रोलनी कमिशन ना एहवाल मां 26 OBC जातियोंने सुची आपफ़ाम आवी छे जोके आंगी रोलनी कमिशन ने कहुँ हतु के जाती यह वर्गी करण नो उद्देश ये पेटा वर्गी करण ध्वारा बध्धाने समान त को आपवानों छे परन्तु पेटा श्रैणि नी पुस्टी घरवा मावी न थी जोके ती त्रॉन थी चार श्रैणियों मां विभाजित थवानी आपेक्षा छे संभवित त्रॉन पेटा कैटेगरी मां थी एकने दस्ट का अनामत आपवानी शक्केता छे जेम ने कोई अनामत नो लाब लई शक्ता न थी तैमना सुधी अनामत नो विस्तार थवो जोई ए किटली क्वर्चस्वे धरावती जाती हुए तमाम लाभों कबजे करे आश्रै मारास्ट कॉंग्रिस ना प्रमुक नाना पटूले आरूप लगावता कहुचे कि विपक्षी गट्वन देन भारत नी बैठिक पती ध्यान हटावा माटे सरकार्ना आदेश पर पूलिसे जलानामा मराथा आरक्षन नी मांग करता प्रदर्शन कार्यों पर लाठी चार्ज कर्यों नाना पटूले दावो कर्यो हतो के महिलावने बारकोने पन बक्ष्वामा न थी आव्या जैना कारण या घट्नामा पन अनेक लुकूई जग्रस थाया चे कॉंग्रस ने ताय कयो के सरकार ना अदेश वगर पूलिस कशू करवानी हिम्मत ना करी शके विपक्षी गटबंधन भारत नीबेदिव से बैठव गुरुवार अने शुक्रवारे मुंबई नी ग्रांट हयात होटल मा यूजाई तेम त्रीविस विपक्षी पक्षोना 63 प्रतिनीद्यों ये भागली दो पटोले एक आयो केचारे माहरास्त्र ना नायाब मुखी प्रधान देवेंद्र फड़न्विस विपक्ष मा हता त्यारे तेमने दाओ करयो हतो क्या ना मतनों मुद्धो 24 लाग मां के लाई जशे परन्तु शिवसे ना भाजब सरकार ने सब्तामा आव्याने एक वरष्टी वधू समय थाई गाऊ छे कॉंग्रिसान सद अधिर रंजन चौधरी एक देश एक चुटणी मांटे केंद्र सरकार ध्वरा रचायली आंट सब्यूनी समिती मां शामिल थावानों इनकार करिऊ तैमने केंद्री ग्रू मंतरी आमिच शाह ने आमामले पत्र लखियाने जान करी ग्रू मंतरी आमिच शाह ने लखिला पत्र मां कॉंग्रिसान सद अधिर रंजन चौधरी कायो के मने माहीती मड़ी छे के देश मां लोगसबा आने विदान सबानी चुटणी एक साथी उजावानी शे जैना माटे एक हाई लिवल नी समिती बनावाई छे जैमा मने स्थान मड़ियू छे मने आ समिती मा काम करवामा कोई वांधो न थी पन मने डर छे क्या एक दगो छे तेमने करू के लोगसबानी चुटणी ती थोड़ा कजमाई ना गाओ तेले बीन व्याभारी क्रिते दीश पर थोपपानो प्रयास थैराओ छे तेमने करू के सरकार द्वारा अचानक लिवायलो निने सरकार ना गुपत उदेश्य विश्री चिन्ता करे छे आउप्रान चौदरी राजसबाना विपक्षना नीता मलिका अर्जुन खडगी ने आ समिती ने बाहर करवा सामे दुख व्यक्त करू छे तेमने आपगलाने लोग तंत्रनी प्रणाली नू अप्मान गणावी हतो लोग सभामा विपक्षना नेताय काई हतो क्या तमाम परिस्तितियों ने कारणे मारी पास से तमारा आमंत्रने नकारवा उप्रांत अन्य कोई विकल्प न थी रहो मध्यप्रदेश ना चित्रकूट मार जाहिल सभामा संभूधन दर्म्यान भाजपना रास्ट्रे अधिव जेपी नडाय चनावी हतो केंडी ए गडबंधन पीए मूधी ना नेत्रूत्वमा देश ने विक्षित रास्ट्रे बनावानू प्रयास करी रहो छे त्यारे एक वाद खुबज दुख साथे कहवी पड़े च्रे के मुंबई मां परिवारवादी गडबंधन इंडिया समूना लोको एकत्र थाया च्रे च्रे एक तरफ देश ने आगर लेजवाना प्रयास थाया च्रे त्यारे विपक्षि गडबंधन आपणी धर्माने संस परिद्र आ रहे हैं और जब भारत की जैजेकार दुनिया में हो रही है भारत की जैजेकार दुनिया मान रही है तो ऐसे समय में ये घमंडिया गडबंधन वह हमारी संस्कृति पर वह हमारे धर्म पर वह हमारे संसकारों पर बहुत गहरा आघात करने का प्रयाथ कर रहा है भाजबना नीता शानवाज हुसेने चणावियो कि विपक्ष इंडिया गडबंधन ने नियंत्रेत करवानो प्रयाज भाजब द्वारा करवामा नथी आवियो विपक्ष इंडिया गडबंधन ना लोको एक जूट थे औने वड़ाप्रधान मोधी विरुद निवेदन बाजी करे छे इंडिया गडबंधन नो हेतु देश नो अप्पान करवानों छे आलोको पूता नो चैर्मेन अने कन्वीनर नक्की करी शकता न थी तमनी पहली बैठक मां केज्रिवाल जता रहा बीजी बैठक मां नितिश कुमार वहला निकड़ी गया आने मुंबई मात रीजी बैठक मां ममता बैनर जी प्रेस कॉन्फरेंस मां हाजणना रहा रहा वहाजपना नेता एदाओ करेओ कि विपक्षी इंडिया गडबंधन नेता विचार मरता न थी तेओ एक मातर एक विजाने बचावा माटे एक जूट थाया शोए इजपी विपक्षी दल को या उनके गडबंधन को नेंतरन करने की कोशिश क्यों करेगी भई वो तो सब लोग हमारे विरोध में हैं और एक ठे होकर नेंदर मोदी जी के खलाफ ब्यानबाजी करना गाली देना देश का अपमान करना यही इंडिय एलाइंस का एक मकसद रह गया है वो कन्वेर्नन में ते कर पाएं वो अपना चेर्मेन नत कर पाएं उनकी एक बैठक में खेजरिवाल जी रूठ गया पटना में तो हमने कार रूठने के लिए दिल्ले मां G20 समिटनी बैठकी उजावानी शे त्यारे विदेशी महनु भावना स्वागत माटे अनेक प्रकारनी तैयार्यों करवामावी होटल आपरेशन ना निर्देश खर्ष चमपावते जनावियों के विदेशी महमानोंनू परंपरागत स्वागत करवामावशे अति थी दिवो भवनी धीन पर तैमनू स्वागत करवामावशे रेड कार्पेट पातरी औने विदेशी महनु भावनों स्वागत करा शे आ साथे ज महनु भावने तुलसीनी मारा पन पहरावा माव शे आ खुबज मूटी घटना शे आ साथे समीट मा भाग लेवा माटे दिल्ली पहुंचवाना शे आ एक प्रकार नो उच्सा उच्छे आने देश वास्यों माटे घर्वनी वाच्छे भारतनी संस्कूरुती ने आंतर रास्क्रिय स्तर पर पहुंचाडवानी आ एक तक शे यह काफी गर्व की बात है कि हम बिंग और होस्ट कंट्री हम ताज पैलिस में हमारे यह पर दिग्निटरीज रुकेंगे तो उसके लिए हम बहुत ही एक्साइटेड है और हमने काफी तयारियां करी हैं उनके वेलकम के लिए तो वेलकम अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले नगाडे रहेंगे एक बॉर ड्रम्स जो हुआ करते थे पुराने जमाने में जो की संदेश देते थे कि जो बड़े डिग्निटरीज है या जो राजा है वो आ रहे हैं उसी तरीके से उनका स्वागत फिर आगे रावन हत्ता हमारे मुजिशन रहेंगे पुरी टीम फिर अंदर भी जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर इस साइड में ट्रेडिशनल सितार तबलार सारेंगी वो सारे मुजिशन रहेंगे और उनका पूरा वेलकम रेड कापेट की तुरू होगा दिल्ली मा योजनारी G20 समिट ने ले यहने तैयार्यू करवा मावी डिसीपी ट्राफिक आलाप पटेले जनावियू के दसमी सप्टेम्बर ना रूज तनारा कारेक्रम ने ध्यान मा राखी यहने रियल सिल करवा मावी रहुँछे विरेशी माहनु भाव जे सडोनी मुलाकात लेवा नाच्छे त्या सुरक्षा बड़ोने तैनात करवा माव्या श्रे आरूट पर कोईपन प्रकार नी बेड के ट्राफिक जामनी स्तिती ना सरजाय तैनू पर खास त्यान राखवा माव श्रे 17 सप्टेंबर ना रूज सबारे साथ कल्ला की कारेक्रम शरू था श्रे अने रात्रे अग्यारवा गया सुधी चाल श्रे दिल्ली वासियुने आठ नहुँ अने 10 सप्टेंबर ना रूज पोलिस वारा जारी करवा मावेली मार्क दर्शिकानू पालन करवानी सला आपिये आज जो रहरे रहा ही है वह दस सप्टेंबर को जो भी शिड्यूल है उसकी रहरा ही है इसके तहत कारकेड की मुमेंट्स हो रही है जो venues है जहाँ पर 10 तारीक को delegations ने आना है वहाँ पर भी deployment है फुल deployment उनका भी practice चल रहा है जो आज मुख्य उदेश है यह है कि होटल से राजगाट की moment की practice हो जाए राजगाट से प्रकति मैदान प्रकति मैदान से होटल और एरपोर्ट की भी practice हो जाए और इन सभी venues पे जो कार्यावाई होनी है उसकी भी practice हो जाए दिलीना मुख्य ब्रधान अर्विन केजरिवाले शनिवारे G20 समिट नी तैयारियों अंगे नी टिपपणी माटे लाफ्टन गवर्नर वीके सक्साना नी टिका करी मुख्य ब्रधान अर्विन केजरिवाले G20 नी तैयारियों अंगे नी मात्रे एक बैठक माँ भाग ली तो जो के आप पार्टी सरकार नान ये कोई मंत्री है कोई पन बैठक माँ हाजरी आपी न थी जे अंगी प्रतिक्रिया आपता केजरिवाले ट्वीट करी अने करू हतू के MCD छिला पंदर वरश्ती भाज फेठर छे तैने उची मैन ते काम करियो छे MCD कामदारोंने तेर वरश बाद समयसर पगार मढवा लागियो छे तमाम कर्मचारी ना प्रयतनोंने उच्छा न करू दोशनी रमत न रमो अने तमामने एक तीम तरीके काम करवादो लेटन गवर्नर वीके सक्सेना आप सरकारी टीका करता करू हतू के चो दिल्ली सरकारी छिला नव वरश्ती काम करू हत तो रास्ट्री राध्धानी मा यूचा नारी G20 समीट नी तैयारी माटे आटला प्रयत्ननी जरूर ना पड़े कॉंग्रेसना संसदिये दर्ना अध्येक्षि सुनिया घांधी ने शनिवारे छाती मा इंफेक्शन नी फर्याद बाद दिल्ली नी सर गंगाराम हॉस्पिटल मा दाखल करवा मावे गंगाराम हॉस्पिटल ना डॉक्टर उनी विश्विश्टीम तैमना स्वार्चे पर नचर राकी रही छे तवी बोना जनावे आनुसार तैमनी हालत हाल स्थीर छे गंगाराम हॉस्पिटल ले पोता ननी विदन मा गयू सोनिया घांधी ने लांबा समय थी समस्या चे ती उने रूटीन चैक अप माटे दाखल करवा मावे हाथा तमने जनावी देए क्या पहली वार न थी जरे सोनिया घांधी ने स्वात से सम्बंधी समस्या आउना कारणे हॉस्पिटल मा दाखल करवा मावे होई अवरशनी शरू आत्मा पन् त्रोन मार्चे सुन्या घांधी ने तावना कारणे गंगाराम हॉस्पिटल मां दाखल करवा माव्या हता चेस्ट मैडिसिन डॉक्टर अरूप बासू अने तैमनी टीमे सुन्या घांधी नी सारवार करी हती आवरशनी शरू आत्मा जानिवारी माँ पण सुनिया घांदी ने वारल इंफिक्षिन ना पगले हॉस्पिटल माँ दाखल करवा पड़िया हता आविस्थिती मां राहुल घांदी एपमण भारत जोड़ू यात्रा ने अध्वच्चे छोड़ी अने माताना खबर अंतर पूछिया आधर म्यान लगभग एक अठवाल्या सुधी सुनिया घांदी ने हॉस्पिटल मां रहवू पड़ियू फदू